I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
सो है गाइस, आज का ये वीडियो होने वाला है वर्ल्ड का एक मोस्ट यूनिक fish के ऊपर, जो कि है feather fish. पर गाइस आज का वीडियो feather fish care के ऊपर नहीं है, आज का वीडियो है feather fish का tank mates के ऊपर। 15 ऐसा tank mates जो कि देखने में सुंदर होता है, feather fish भी ऐसे सुंदर होता है, तो दोनों अगर कॉम्बिनेशन में एक ही टैंक में रखेंगे तो भाई टैंक बहुत ही मस्त लगेगा देखने में। सो गाइस आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होता सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस feather fish को हम लोग और एक नाम से जानते हैं जो कि है black ghost knife fish. Black ghost knife fish क्यों बोलते हैं? क्योंकि चाकू जैसा देखने में होता है। ऑन द अदर हैंड अगर देखेंगे पूरा जो पंछी का फेदर होता है ना, फेदर्स के तरफ देखने में होता है, वैसा ही उसका मूवमेंट है। तो गाइस 15 tank mates से पहला जो tank mates है feather fish का वो है क्लाउन लोचेस। क्लाउन लोचेस देखिए साइज में छोटा है, पर गाइस ये जो है feather fish के साथ रहेगा। पर गाइस एक चीज आपको नोट कर लेना है, feather fish अगर रख रहे हैं तो टैंक में be sure to give a hiding place, नहीं तो कभी-कभी होता है क्या feather fish अटैक कर देता है दूसरा fish को। हाइडिंग प्लेस नेसेसरी है। सो गाइस आपको एक दिमाग में रखना ही होगा, आपको कैसे भी हाइडिंग प्लेस चाहिए। हाइडिंग प्लेस ऐसा नहीं कि केप वगैरह छोटा दे दिया, ऐसा नहीं। आप लोग देखते हैं ना जो हम लोग बर्ड्स को जो मटकी लगाते हैं ब्रीडिंग के लिए, जैसे होल करके लगाते हैं, वैसा होल करके आपको टैंक में वैसा ही मटकी देना है बड़ा सा, ताकि वो घुस सके। feather fish जो है बहुत ही बड़ा होता है, आप लोग को पता होगा, आ, साल टू साल जाते जाते बहुत ही बड़ा हो जाता है, इसलिए आपको एक हाइडिंग प्लेस चाहिए। नंबर टू में जो है वो है बिचीर्स। बिचीर्स जो होता है बहुत ही सुंदर तो देखने में होता ही है, साइज में भी बड़ा होता है और ये भी जो है feather fish के साथ आराम से रह जाएगा। नंबर थ्री में जो है वो है Cory catfish या फिर कोरिडोरस, जो भी आप लोग बोले। ये छोटा होता है पर ये फेदर के साथ रहेगा, पर आप लोग को ये सेम बात क्लाउन लोच जैसा आपको हाइडिंग प्लेस देना होगा, क्योंकि Cory catfish जो है साइज में बहुत ही छोटा होता है, आप लोग को पता होगा। अगर फेदर ज़्यादा बड़ा हो जाएगा मे भी अटैक नहीं करेगा, पर एक चांस रह ही जाता है कि अटैक कर देगा, इसलिए आपको हाइडिंग प्लेस देना होगा। नंबर फोर में, फोर में जो है वो है black neon tetra. Black neon tetra बहुत ही अभी रेयर हो गया, उतना नहीं मिलता हम लोग के साइड में तो नहीं मिलता ही नहीं है। मैं जस्ट एक बार पिछले बार galiff गया था तो galiff में एक ही सेलर लेके बैठा था, मैं देखा था तो बहुत ही हाई प्राइस भी था। सो गाइस ब्लैक नियॉन के साथ भी feather fish जो है रह जाएगा। नंबर फाइव में जो है एंजल fish. एंजल fish एकदम छोटा छोटा नहीं लाना है, मीडियम साइज वाला एंजल लाना है, उसके बाद बड़ा होगा तो बात अलग है, पर छोटा नहीं लाना है। एंजल fish भी आराम से रह जाएगा फेदर के साथ। नंबर सिक्स में जो है वो है इरिडिसेंट शार्क या फिर आईडी शार्क या फिर टाइगर शार्क, कुछ भी बोले।
सो गाइस ये जो है, ये भी बहुत ही बड़ा होता है साइज़ में, आप लोग को पता होगा, पर ठीक से रखना होगा, यही जो बात है। और गाइस आराम से फेदर के साथ ये रह जाएगा, फिर भी हाइडिंग प्लेस आपको नेसेसरी है। नंबर सेवन में जो है वो है upside down catfish. Upside down catfish के लिए मस्ट हाइडिंग प्लेस है, क्योंकि साइड में छोटा होता है, सेम जैसा Cory catfish जो होता है छोटा, वैसा ये भी छोटा है होता है, इसलिए आप लोग का हाइडिंग प्लेस देना ही होगा, नहीं तो मे भी अटैक कर सकते हैं। अगर हाइडिंग प्लेस देगा तो गारंटीड है अटैक नहीं करेगा। नंबर एट में जो है वो है प्लेको या फिर सकर माउथ, जो भी आप लोग बोले। प्लेको देखिए अभी जो है इंडियन स्पीसीज तो बैंड हो गया है, खैर वो बात अलग है। आप लोग जो है एक्सोटिक स्पीसीज जो आता है वो आप लोग प्लेको फेदर के साथ रख सकते हैं। देखिए प्लेको जो है ना 90% फिशेस के साथ ही रह जाता है, हाँ थोड़ा छोटा मोटा fish है तो मार देता है, वैसे रह जाता है 90% फिशेस के साथ। नंबर नाइन में जो है बहुत ही एक फेमस, बहुत ही सुंदर fish जो को टैंक को पूरा एकदम माला माल कर दे, माला माल आई मीन पूरा टैंक को देखने में इतना ही सुंदर कर दे, जो कि है डिस्कस। डिस्कस के साथ भी प्लेको रह जाएगा, सॉरी प्लेको बोल रहा हूँ, feather fish रह जाएगा। और गाइस कोई दिक्कत नहीं होगा, डिस्कस भी साइज में बड़ा होता है, फेदर भी बड़ा होगा, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होगा। नंबर टेन में जो है वो है डुअर्फ गोरामी। डुअर्फ गोरामी के लिए भी आप लोग को हाइडिंग प्लेस दरकार है, क्योंकि डुअर्फ गोरामी से बहुत ही ज़्यादा जो है feather fish बड़ा हो जाता है, इसलिए हाइडिंग प्लेस देना ठीक होगा। और गाइस देखिए हाइडिंग प्लेस में ज़्यादातर ये सब मछली से feather fish जो है जाके छुप जाएगा, इसलिए आप लोग को एकदम दिमाग में रख के हाइडिंग प्लेस देना होगा, एकदम छोटा से बड़ा तक। नंबर इलेवन में जो है वो है parrot fish. Parrot fish का जो करेंटली प्राइस है अभी बहुत ही हाई जा रहा है, इसलिए बहुत कोई खरीद नहीं रहा है। इवन मेरा भी खरीदने का बहुत ही शौक है पर खरीद नहीं पा रहा हूँ, बहुत हाई प्राइस जा रहा है। किंग कॉन्ग पैरेट का तो मतलब बात ही नहीं आता है, इतना हाई जा रहा है प्राइस। खैर वो सब तो प्राइसिंग डिटेल्स अलग ही वीडियो होगा। सो गाइस parrot fish के साथ भी जो है फेदर आराम से रह जाएगा, कोई भी कलर हो जाए, ऑरेंज येलो जो भी ले रह जाएगा। नंबर ट्वेल्व में जो है वो है रेनबो शार्क या फिर रेड टेल शार्क, जो बहुत कोई बोलता है रेड टेल शार्क, बहुत कोई बोलता है रेनबो शार्क या फिर एल्बिनो रेनबो शार्क, कुछ भी हो जाए ये सब भी जो है feather fish के साथ आराम से रह लेगा। नंबर थर्टीन में जो है वो है और एक नाइफ वेराइटी का fish जो कि है क्लाउन नाइफ। क्लाउन नाइफ भी जो है feather fish जैसे बहुत ही बड़ा हो जाता है। ये बेसिकली मॉन्स्टर तो नहीं बोल सकते एकदम डायरेक्टली, पर फिर भी बहुत ही बड़ा होता है। क्लाउन नाइफ भी देखिए नाइफ जैसे शेप होता है, पर इससे फेदर क्यों नहीं बोलता, क्योंकि ये फेदर जैसा देखने में नहीं लगता जैसा feather fish या फिर ब्लैक घोस्ट नाइफ देखने में लगता है। सो गाइस क्लाउन नाइफ भी जो है ये black ghost knife के साथ आराम से रह लेगा। नंबर फोर्टीन में जो है बहुत ही एक अच्छा, बहुत ही खूबसूरत देखने वाला fish जो कि है सिब्रम। अब सिब्रम बहुत ही अभी फेमस हो गया अभी का बाजार में, मैं जो देख रहा हूँ पैरेट से ज़्यादा सिब्रम चल रहा है। सिब्रम का प्राइस थोड़ा डिक्रीज हुआ है और देखने में सुंदर तो ऐसे लगता ही है, और इसलिए सिब्रम जो है बहुत ही चल रहा है। और सिब्रम ये जो है ये feather fish के साथ आराम से डालेगा। नंबर 15 में जो है वो है ram fish. ram fish देखिए मैं बहुत ही कम देखा हूँ अपने लाइफ में, क्योंकि इधर का जो लोकल सेलर है ना वो लोग इतना नहीं लाता है। देखिए रैम का एक वैरायटी होता है, मैं जितना सुना मेरे को उतना अच्छे से नहीं पता है, मैं भी गलत भी बोल सकते हैं। एक शायद नाम है ब्लैक नाइट रैम, ऐसा कुछ एक fish है रैम वैरायटी का, जिसका प्राइस बहुत ही हाई रहता है। आई थिंक सो, मेरे को उतना गारंटीड नहीं पता है, आप लोग को पता है तो कमेंट में बोल सकते हैं। मैं एक बार सुना हूँ ब्लैक नाइट रैम ही मेरे को जितना याद है वही नाम था, और प्राइस बहुत ही हाई आता है। इसीलिए देखिए ram fish जो है लोकल में नहीं लाता, पर फिर भी feather fish के साथ अगर आपके पास रैम है तो feather fish के साथ बहुत ही अच्छा से रहेगा। सो गाइस ये था टॉप 15 लिस्ट जो कि आप लोग का feather fish या फिर black ghost knife fish के साथ आराम से लाइफ टाइम के लिए रहेगा। But the thing you need is a hiding place, ये आपको नेसेसरी देना, ये एकदम ही मत भूलना। कोई भी हाइडिंग प्लेस हो जाए, जब छोटा है तो घर वगैरह दे सकते हैं, बड़ा हो गया तो आप लोग को हंडी देना होगा, जैसे आप लोग आ, जो बंछी होता है पंछी का ब्रीडिंग के लिए देते हैं मटकी, वैसा मिट्टी का दे सकते हैं, होल करके देना होगा। सो गाइस ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर देना, लाइक के बिना कहीं मत जाना, चैनल पर भी नहीं होता सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना, ऐसा और वीडियोस इन फ्यूचर रेगुलरली देखने के लिए। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.